Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे अपने modern trends in Indian art. इसके अंदर आपके तीन टॉपिक आते हैं, पेंटिंग्स, ग्राफिक प्रिंट्स और sculptures. तीनों आपके 5-5 हैं। हमने ये दोनों डिस्कस कर लिए हैं। अब हम डिस्कस करेंगे अपने sculptures को। तो इसके लिए पहले हम मेन अपना फॉर्मेट डिस्कस कर लेते हैं, आपको किस फॉर्मेट में लिखना है। तो सबसे पहले आपको लिखना है नेम लिखना है अपने स्कल्पचर का, उसके बाद आपको लिखना है आर्टिस्ट, उसके बाद आपको लिखना है टाइम पीरियड, किस टाइम पीरियड में वो बना है। फिर आपको लिखना है मीडियम, कि किस चीज से वो बना हुआ है। फिर आपको लिखना है कर्टेसी, कि कहाँ पे वो अभी रखा हुआ है स्कल्पचर। और उसके बाद लिख देना आपको उसका डिस्क्रिप्शन। तो अब हम देखेंगे अपने फर्स्ट स्कल्पचर को। तो हमारा फर्स्ट स्कल्पचर का नाम है ट्रम्प ऑफ लेबर। इसके आर्टिस्ट हैं आपके डीपी रॉय चौधरी। मीडियम है इसका ब्रॉन्ज एंड सीमेंट, मतलब ये ब्रॉन्ज और सीमेंट से बना हुआ है। टाइम पीरियड इसका 1959 AD। Courtesy है National Gallery of Modern Art New Delhi. तो आपका ऑलमोस्ट modern स्कूल में भी और आपका बंगाल स्कूल में भी कर्टेसी यही यूज होती है। बस एक दो की आपकी चेंज थी, वो मैंने आपको बता दी थी। तो हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। In this sculpture four labourers are engaged in the task of moving a block of stone with the help of wooden logs. मतलब इस स्कल्पचर में क्या दिखाया गया है, फोर लेबर्स दिखाए गए हैं जो क्या अपने काम में लगे हुए हैं। कौन सा काम, वो एक ब्लॉक को क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, मतलब ब्लॉक को हिला रहे हैं। वो block of stone with the help of wooden logs, किसकी मदद से, लकड़ी के डंडों की मदद से। तो उनकी मदद से वो क्या कर रहे हैं, उस पत्थर को हिला रहे हैं। आगे देखते हैं, These men are engaged in an extremely difficult task of lifting a huge rock. ये मैन क्या लगे हुए हैं, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टास्क में लगे हुए हैं, लिफ्टिंग अ ह्यूज रॉक, मतलब एक बहुत बड़े पत्थर को हिलाने के लिए। आगे देखते हैं, These laborers are wearing only lion skin and two of them have covered their heads with a piece of cloth. तो यही आपको लिखना है कि दो लेबर्स हैं, उन्होंने क्या पाई हुई है, लोयन स्किन पहनी हुई है, मतलब शेर की खाल डाली हुई है। And two of them covered their heads with the piece of cloth. तो यहाँ स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, कवर्ड their heads आएगा यहाँ पे, WERED, covered their heads with a piece of cloth. They are engaged in their work with full force. तो मतलब ये अपने काम में क्या है, पूरे जोश से लगे हुए हैं। तो उन्होंने अपना पूरा फोर्स लगाया हुआ है इस काम को करने के लिए। With their action and strained body muscles one can feel their strength and effort. तो मतलब उनके एक्शन को देख के और उनकी जैसे बॉडी की मसल शो हो रही है, उसे पता चल सकता है कि उन्होंने कितनी ताकत और एफर्ट लगाया हुआ है। Each muscle of the body shines, उनकी बॉडी की जो हर एक मसल है वो अलग अलग क्या कर रही है, शाइन कर रही है, मतलब बहुत अच्छे से हमें पेंटिंग में नहीं सॉरी स्कल्पचर में दिखाई दे रही है। This sculpture depicts an inspiring example of team work of labours. तो इससे हमें क्या एग्जाम्पल पता चलता है कि टीम वर्क के बारे में हमें इससे पता चलता है कि हम सबको मिलजुल के कैसे काम करना चाहिए। This sculpture is very beautiful. तो ये लाइन आपको हर स्कल्पचर के आखिरी में ऐड करनी है।
तो अब हम देखते हैं अपने सेकंड स्कल्पचर को। इसका नाम क्या है? संथल फैमिली। इसके आर्टिस्ट है राम किंकर बेज। मीडियम है सीमेंट एंड कंक्रीट, तो ये सीमेंट और कंक्रीट से बना हुआ है। टाइम पीरियड है इसका 1938 AD। Location, अब इसकी लोकेशन आपकी अलग है, मतलब कर्टेसी इसकी आपकी अलग है। तो विश्वा भारती कलश भवन कैंपस शांति निकेतन। तो हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। In this culture a tribal peasant family, a man, woman, children and a dog is shown. तो अब इसमें क्या दिखाया गया आपको? एक फैमिली दिखाई गई है, ट्राइबल पीजेंट फैमिली, जिसमें एक मैन दिखाया गया, वुमेन दिखाया गया, चिल्ड्रन दिखाया गया और डॉग दिखाया गया। तो ये सब कुछ आपको इसमें शो किया गया है। Female is shown holding a child on the left side of her body with her left arm. मतलब फीमेल को कैसे शो किया गया है कि उन्होंने एक चाइल्ड पकड़ा हुआ है, कहाँ पे? लेफ्ट साइड पे अपनी बॉडी के, और किससे? लेफ्ट आर्म से। The male is carrying another child who is sitting on the front basket hanging from a bamboo pole on his shoulder. मतलब अब आप देखोगे फिगर में तो मेल है जो, उसने क्या पकड़ रखा है? एक बैम्बू पकड़ रखा है। तो उस बैम्बू के दोनों तरफ क्या है? एक एक बास्केट है। तो अगर आपको पिक्चर अच्छे से क्लियर नहीं है तो आप एक बार गूगल पे सर्च करके भी क्लियर पिक्चर निकाल सकते हो। बड़ा करके उसे देखोगे तो आगे पीछे दो क्या है, बास्केट्स बनी हुई है एक तरह से। तो उसमें आगे वाली जो बास्केट है, फ्रंट बास्केट में एक चिल्ड्रन बैठा हुआ है। तो यही लिखा है, the male is carrying another child who is sitting on the front basket hanging from the bamboo pole in his shoulder. तो आगे देखते हैं, a lively dog walks happily. तो एक डॉग भी दिखाया गया है और वो क्या कर रहा है? खुशी खुशी चल रहा है। The figures are larger than life. तो मतलब जैसे हम नॉर्मल लाइफ में फिगर होती है उससे क्या है, बहुत बड़ी है वो वाली figures. This culture brings to the life of people migrating towards a new destination, leaving behind their homes in search of work. तो अब इस कल्चर में दिखाने की क्या कोशिश की गई है? इन कल्चर में उन लोगों की जिंदगी को दिखाने की कोशिश की गई है जो अपने घरों को छोड़ के कहीं और नई जगह चल पड़ते हैं। किस लिए? ताकि उन्हें कोई काम मिल सके। मतलब ये लोग क्या करते हैं, चलते रहते हैं ताकि काम के लिए। तो leaving behind their home in search of work. The man is wearing the rolled up gamchha on his head and the lady has rolled up mat on the top of the basket. तो अब हमने मैन के बारे में बताया, उन्होंने एक गमछा पाया हुआ है अपने सिर के ऊपर। ऐसी ही लेडी है जो उन्होंने एक बास्केट रखे हुए अपने सिर के ऊपर, और उस बास्केट के अंदर क्या रखा उन्होंने, एक रोल्ड अप मैट, मतलब मैट को रोल्ड करके रखा हुआ है। तो यही हो गया हमारी स्कल्पचर संथल्स फैमिली। तो अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट स्कल्पचर को, जिसका नाम क्या है? Cries unheard. Artist है इसके अमरनाथ सहगल। मीडियम मतलब ये ब्रॉन्ज से बना हुआ है। पीरियड है इसका modern. अब इसका टाइम पीरियड फिक्स नहीं था तो हमने क्या लिख दिया, modern. कर्टेसी होगी the National Gallery of Modern Art, New Delhi. अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को।
There are the standing figures of a family. अब इसमें क्या दिखाई गई है, एक फैमिली दिखाई गई है जो कि क्या है, खड़ी है। The family of three, तीन जनों की वो फैमिली है। कौन कौन है उसमें, man, woman and a child. Has raised up their hand towards the sky. तीनों ने क्या कर रखे हैं, अपने हाथ ऊपर की तरफ उठा रखे हैं। किसकी तरफ, स्काई की तरफ उठा रखे हैं। The child has also raised up his right hand up but his left hand is down. अब उसकी मैन है जो और जो वुमेन है, दोनों ने अपने दोनों हाथ उठा रखे हैं, लेकिन जो चाइल्ड है उसने सिर्फ अपना एक हाथ उठा रखा है और राइट हैंड अप कर रखा है उसने और लेफ्ट हैंड को क्या कर रखा है, डाउन कर रखा है। The figures are tall and elongated. अब जो जितनी भी फिगर्स हैं ये सारी बहुत लंबी दिखाई गई हैं, टॉल दिखाई गई हैं और इलोंगेटेड मतलब बहुत ज्यादा बड़ा बड़ा करके दिखाया हुआ। Faces are mask like hollow suggesting their unending suffering and exploitation. तो उनके फेसेस को किसकी तरह दिखाया गया है, मास्क की तरह बिल्कुल खाली दिखाया गया है। तो जिससे क्या सजेस्ट कर रहे हैं कि कितना वो सफर कर रहे हैं और कितना उनके साथ शोषण हो रहा है, मतलब कितना उनसे काम लिया जा रहा है। The theme of this sculpture is to suggest the painful cries of suffering humans by making hollows in their heads. तो इनका थीम ही यही है इस पेंटिंग का, बताना कि कितने वो दुखी हैं, उनकी पेनफुल क्राइज को सुनाना, किसकी, सफरिंग ह्यूमंस की, जिससे क्या, किस चीज से शो किया गया है कि वो सफर कर रहे हैं किसी चीज से, by making hollows in their heads. आगे देखते हैं, their helpless expressions are shouting to the world that they have been the victims of political and social injustice. तो उनके जो एक्सप्रेशंस दिखाए गए हैं बिल्कुल जैसे कि वो सहायता मतलब हेल्पलेस एक्सप्रेशंस दिखाए गए हैं। तो शाउटिंग टू the world की ऐसा लग रहा है उनके एक्सप्रेशंस को देख के कि वो दुनिया से मांग रहे हो कि हमें बताना चाहते हो कि हम क्या है, विक्टिम्स हैं, किसके, पॉलिटिकल के और सोशल इनजस्टिस के, मतलब उनके साथ क्या हुआ है, गलत हुआ है, पॉलिटिकली भी और सोशली भी, मतलब सामाजिक भी और राजनीतिक भी। आगे देखते हैं, this sculpture is very beautiful. तो यही इस कल्चर में दिखाने की कोशिश की गई है कि ह्यूमंस के खिलाफ जो गलत बर्ताव हुआ है उसे शो करने की कोशिश की गई है। अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट स्कल्पचर को, जिसका नाम क्या है, गणेशा। इसके आर्टिस्ट हैं पीवी जानकी राम। पीरियड है इसका modern, मीडियम है इसका वायर, टिन, ऑक्सीडाइज्ड कॉपर, मतलब इन सारी चीजों को यूज करके ये बनाई गई है। कर्टेसी इसकी National Gallery of Modern Art, New Delhi. अब इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं। This sculpture of Ganesha is made of black metal. अब ये जो स्कल्पचर है गणेश जी का, इसे किस चीज से बनाया हुआ है, ब्लैक मेटल से बनाया हुआ है, टिन और वायर से। Ganesha with 6 arms in its dancing position, मतलब गणेश जी की क्या दिखाई गई है, 6 आर्म्स दिखाई गई है, और वो कौन सी पोजीशन में खड़े हैं, डांसिंग पोजीशन में। आप अगर बड़ा करके लिखना चाहते हो तो इन लाइंस को अलग अलग करके भी लिख सकते हो। His body is balanced on one foot. उसकी बॉडी कैसे दिखाई गई है, उनकी बॉडी एक फुट पे बैलेंस्ड है। He is holding and playing veena with two hands in front. तो सबसे आगे क्या दिखाया गया है कि उन्होंने दोनों हाथों में, दो हाथ से अपने क्या पकड़ा हुआ है, वीणा पकड़ा हुआ है, और वो उसे क्या कर रहे हैं, बजा रहे हैं, मतलब प्ले कर रहे हैं। Other hands are holding a lotus bud. एक हाथ ने क्या पकड़ा हुआ है, लोटस का बर्ड पकड़ा हुआ है। A conch, a wheel and a mace, मतलब एक चक्र पकड़ा हुआ है, एक गदा पकड़ी हुई है और एक कौंच पकड़ा हुआ है, कौंच मतलब शंख पकड़ा हुआ है।
The trunk is a broad and flat plane. जो उनके ट्रंक दिखाई गई है, सूंड दिखाई गई है, उसे ध्यान से देखो, बहुत ज्यादा ब्रॉड दिखाई गई है, चौड़ी दिखाई गई है और बिल्कुल फ्लैट दिखाई गई है। There are red and orange patches at the places. तो कई जगह पे हम देखेंगे तो रेड और ऑरेंज कलर का यूज किया गया है, तो red and orange patches. The features are made in geometrical shapes with the help of wire. तो ये जो फीचर्स हैं, मतलब ये लोटस बर्ड होगी, कॉन्च होगी, व्हील होगी, मेस होगी, ये सब कुछ किससे बनाए हुए हैं? ज्योमेट्रिकल शेप्स में बनाए हुए हैं और किससे बनाए हुए हैं? वायर से बनाए हुए हैं। This sculpture is very beautiful. तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं अपने लास्ट स्कल्पचर को, जिसका नाम क्या है? चतुर्मुखी। इससे पहले हम अपने finearts का पूरा सिलेबस अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो मैं आपको उन वीडियोस की Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वो जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। Playlist का नाम है finearts. हम देखते हैं नेम क्या था, चतुर्मुखी। आर्टिस्ट है आपके एका यादागिरी राव। तो ए लिखा हुआ है मैंने, एका यादागिरी राव। मीडियम है स्टोन, टाइम पीरियड है modern, कर्टेसी है National Gallery of Modern Art New Delhi. अब हम देखते हैं इसका डिस्क्रिप्शन को। इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा अटपटा है तो आप ध्यान से समझना। This sculpture of Eka Yadagiri Rao is on display in the lawn of Modern Art Gallery New Delhi. तो ये कहाँ पे रखा हुआ है? यही हमने पहली लाइन में बता दिया कि modern art गैलरी के लॉन में अभी ये रखा हुआ है डिस्प्ले पीस की तरह। आगे देखते हैं, चतुर्मुखी मीन्स फोर फेस। अब जो पेंटिंग का नाम क्या लिखा हुआ है, चतुर्मुखी। चतुर्मुखी मतलब four face. Its four faces describe the different aspects of womanhood. अब जो आर्टिस्ट हैं उन्होंने अपने इस art के थ्रू, मतलब इस कल्चर के थ्रू क्या दिखाने की कोशिश की है, वुमेन की पूरी जिंदगी को। तो different aspects of womanhood. आगे देखते हैं, one side shows a woman elongated face with circle curved at the bottom. अब आप एक साइड पे देखोगे तो बहुत लंबा वुमेन का फेस दिखाया गया है, बहुत बड़ा, जिसके नीचे क्या एक सर्कल बना हुआ है एट the bottom. तो बिल्कुल नीचे की साइड एक सर्कल बना हुआ है और एक बहुत लंबा मुंह दिखाया गया है। Her hair is centre parted, मतलब बाल के बीच में से मतलब पार्ट किए हुए हैं। And the head has horizontal lines, और जो हेड है उस पर क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइंस बनी हुई है। अब आपको समझ आ गया होगा मैं किस फेस की बात कर रही हूँ। आगे देखते हैं, reaching till half of the stone is round in roundness, मतलब जो वो लाइंस हैं, जो क्या हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं, वो कहाँ तक जा रही हैं, एक स्टोन तक जा रही है, जो कि क्या है, राउंड है बिल्कुल। तो उस स्टोन तक वो लाइंस क्या कर रही है, जा रही है, हॉरिजॉन्टल लाइंस। तो यही हमारे स्कल्पचर में भी हमें दिख रहा है अच्छे से। The second side shows her with folded hands. अब जो हमारा फर्स्ट एस्पेक्ट था, फर्स्ट साइड थी, इसमें वुमेन की कहाँ तक एज दिखाई हुई है कि जब वो छोटी थी और उससे लेके जब एडोलसेंस एज तक उसकी वो एस्पेक्ट दिखाया गया है। अब सेकंड साइड में क्या शो करने की कोशिश की है, एक वुमेन दिखाई गई है जिन्होंने अपने हाथ क्या है फोल्ड कर रखे हैं। तो अब ये जो साइड है वुमेन की दिखाती है कि जब उसकी शादी नहीं हुई है, शादी से पहले का एस्पेक्ट उसे शो करती है। तो अभी उसने क्या है, किसी भी को बर्थ नहीं दिया है बेबी को, तो उसे क्या कहते हैं, उसकी वो वाली साइड इसमें दिखाई हुई है। आगे देखते हैं, the third one shows a man standing behind the woman Both completing each other as a career of life. अब थर्ड में क्या दिखाया हुआ है, थर्ड साइड में क्या दिखाया हुआ है हमें, जो आपको सेकंड साइड है वो विजिबल नहीं है पेंटिंग में, वो बैक साइड पे है। तो जो थर्ड साइड है उसमें क्या दिखाया हुआ है, एक मैन दिखाया हुआ है जो वुमेन के क्या है पीछे खड़ा है। ये दोनों क्या, अब वुमेन की क्या हो चुकी है, शादी हो चुकी है। तो इस सारे स्कल्पचर में दिखाने का यही मकसद है वुमेन की पूरी लाइफ को। तो फर्स्ट वाला था उसमें दिखाया गया था कि स्टार्टिंग से लेकर उसके एडोलसेंस एज तक, फिर उसके बाद जब वो थोड़ी और बड़ी हो जाती है, जब उसने किसी बेबी को बर्थ नहीं दिया होता है, उसके बाद वो दिखाते हैं कि उसकी शादी हो जाती है और वो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कंप्लीट कर रहे हैं। और मैन को क्या दिखाया गया, बहुत ज्यादा ब्रॉड दिखाया गया और टॉल दिखाया गया, मतलब मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी को एक तरह से शो किया गया है कि वुमेन को वीक दिखाया गया है। तो फोर्थ वन है is for the aspects of her life as a nourisher and care giver. तो फोर्थ वन भी हमें पेंटिंग में विजिबल नहीं है, लेकिन हमें लिखना है कि वो क्या दिखा रहा है, उसके लाइफ के दूसरे एस्पेक्ट्स को दिखा रहा है, जैसे कि वो केयर गिवर मतलब दूसरे की मदद करती है, उसको नरिश करती है, तो वो एस्पेक्ट्स इसमें दिखाए गए हैं। This sculpture is the summary of women life, तो यही मैंने आपको पहले ही बताया था। तो मैं होप करती हूँ आपको सारे स्कल्पचर अच्छे से समझ आए होंगे। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो साइड में बेल आइकन का बटन है उसे भी जरूर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको सबसे जल्दी मिल जाए। Thank you.